हेलो फ्रेंस आज मैं कृष्ण कमल प्लांट की राखी बेल की रिपोर्टिंग करूंगी मैं खरीद के लाई थी मरून कलर का तो चलिए मैं दिखाती हूं प्लांट को यह दिखिए छोटी सी पॉट में प्लांट है लेकिन इसमें फूल है यह खिल गई थी और अब यह में पास रेड कलर की है पहले की प्लांट आभी मैं मरून लाई हूं तो यह प्लांट बिल्कुल छोटी प्वार्ट में है तो मैं इसको 20 लीडर के जो पानी के कंटेनर होते हैं उससी को उपर से कटके हटा दी हूं और नीच्छी होल करके मैं इसी में लगा हूंगी तो को यह भी प्लांट लगाने से पहले नीचे होल कर ले और सबसे नीचे यह दिखी ऐसे साइस के कंकर और मोटी वाली रेत से दो एसे डेरी इंच भर दे अगर बड़ा बरतन में लगा रहे हैं तो मैं डेरी इंच भरी हूं इसको ताकि ड्रेनेज हो अच्छा रहे हैं अब देख तो इसको चूण करके भी डाल सकते हैं एक चम्मच जिंक फटिलाजर डालना है बड़ा कंटेनर है और मिटी भी ज्यादा है और एक चम्मच से थोड़े कम सिंगल सुपर फस्वेट ताकि उसके रूट अच्छी रहे प्लांट के और दो से तीन मुठ्छी मैं यहां पे नी कर सकते हैं इसके जगा पर श्टोन डॉस्ट ले बोन मिल के जगा पे और हर्ण मिल के जगा पर आप काव डंग का पुरानी दो सल खात ले ले और यह है भर्मी कंपोस्ट में आधा केजी से ज्यादा ली हों 500 ग्राम से थोड़े से ज्यादा क्योंकि मिट्टी ज्यादा है और यह है बिल्कुली नर्मल सायल नर्मल गार्डन सायल साधा मिट्टी और पहले वाली मिट्टी में रेत कोकोपीट और नर्मल गार्डन सायल मिक्स की हुई है अब यह सारे मिश्रन को मिक्स करना है अगर यह दुनों चीज आप नहीं लेना चाहते बोन मिल हर्ण मिल तो तो आप भर्मी कमपोष्ट थोड़े और ज्यादा डाल दे डालके मिट्टी को अच्छे से मिलाए नहीं तो भर्मी कमपोष्ट कम हो आपके पास तो आप पुराने दो साल पुराने या डिर सल पुराने काउड़न के जो खा दोते सुखी वली उसको ले ले देखिए मैं अच आई हुए मिट्टी होगी उसको भरे तो प्लांट को ऐसे उल्टा करेंगे नॉर्मली तो यह निकल जाती है लेकिन यह चिकनी मिट्टी में लगाई हुई है तो यह निकल नहीं रही है और थोड़े मैं पानी भी डाल दी हूँ चिकनी मिट्टी चिपक गई है तो ऐसे अब तपा लेने से आराम से निकल जाएगी देखिए ऐसे उल्टा करेंगे तो यह प्लांट निकलाएगी तो प्लांट का हेल तो काफी अच्छा है देखिए किष्ण कमल का पैशन फ्लार भी नाम है पैसी फ्लोरिया बहुत सारे इसके नाम होते हैं देखिए इसके मिट्टी बिल्कुली चिपचिपी है तो मैं हटा नहीं सकती क्योंकि पानी डाल दी हूं तो रूट एक साथ हो गई है और पानी नहीं भी डालती तो रूट इसमें अंदर है तो टूट जाएगी तो प्लांट होगी नहीं तो मैं ऐसे ही इसको लगाऊंगी जब मैं यह अपना सोयल बनाई हूं इसमें मैं रेत डाल दी हूं तो इसके जो रूट आएंगे तो अच्छे से चल पाएंगे क्योंकि इसमें मैं रेत कोको पीटी सब मिला के लगाई हूं बनाई हूं मिट्टी को तो यह मिट्टी से अच्छे से प्लांट चल जाएगी और मैं रेत मिलाई हूं मि को बिठा के देख लें। ज्यादा नीचे तो नहीं जा रही है मिट्टि आप ड़ने हुए थोड़े से आ civ second को भरें। है जो बनाईहु हुई अनि Celebrate नौर्म गार्डन सॉल कोई पीट और रीत इसंद मिट्टि अपर रख लें। मैं भरमि थोड़े से बोर्ण मील, होर्ण मील, जिंक फटिलाजर, सिंगल सुपर फस्पेट डाली हूँ इसके जो रूट है प्लांट के उसके ग्रोथ के लिए यह सब डालके सोयल मिक्स अच्छे से बना के ऐसे करके भरे भरने के बाद हो सके तो आप ऐसे करके थोड़े थपतपा दे ताकि मिट्टी अच्छे से जाके नीचे बैठ जाए और पॉट में कोई एरगे पनार है इसके बाद मैं इसमें नॉर्मल गार्डन सैल डालूंगी देखिए ऐसे डाल दी हूँ मैं नॉर्मल गार्डन सैल जो इसमें कुछ भी खाद नहीं मिलाई हुए ऐसे मिट्टी मैं क्योंकि नीचे मैं खादवली मिट्टी बहुत जादे डाल दी हूँ 20 लीटर का ये कंटेनर है तो इसमें काफी मिट्टी आती है और प्लांट का रूट बल छोटा ही है प्लांट भी छोटी है इसलिए मैं एक से डेर इंच नॉर्मल गार्डन सैल उपर से दे दी हूँ भरना है पूरी तरह से भर देना है और एक बार जब भर देने का बाद पानी इसके अंदर नीचे से ड्रेन हो जाए फिर इसको पानी से भर दे ऐसे करके दो बार करें जब कोई भी प्लांट को रिपट करें आप तब उसके बाद आप रेगूलर जो पानी देंगे वो हिसा पानी डालनी है देखिए मैं प्लांट को लगा ली हूँ और यह 20 लिटर का कंटेनर में आराम से ग्रो हो जाएगी बढ़ी होगी तो मैं आप लोग सक भी शेयर करूंगी तो फ्रैंस इसको मैं काल लगाई थी और आज मैं सुबह आके देखी तो और फुल खिल गया था जो कल जो है बिलकुल राखी की तरह दिखती है और इसका नामी से लिए राखी वेल पड़ा है अगर आप कहीं लगा के इसको लटका देंगे या कहीं उपर चढ़ा देंगे बेलनुमा प्लांट है तो इसमें खुब सारे फूल खिलेंगे जैसे फ्लेम बाइन होती है वैसे हम ल इसका कंटेनर या 50 लिटर का ड्रम में लगा सकते हैं तो अच्छे से ग्रोह होगी तो बाइ फ्रेंस थैंक यू प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल